नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका your money channel पर। आज हम डिस्कस करेंगे care health insurance की Care Advantage पॉलिसी के बारे में और जानेंगे इस पॉलिसी के क्या पॉजिटिव फीचर्स हैं और कौन सी ऐसी टर्म्स हैं जो थोड़ी एम्बिगुअस या वेग हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि पॉलिसी कितने सम इंश्योर्ड ऑप्शंस में अवेलेबल है। ये पॉलिसी आपको 25 लाख से 6 करोड़ तक के सम इंश्योर्ड ऑप्शंस में अवेलेबल है। जो सम इंश्योर्ड ऑप्शंस हैं वो हैं 25 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, 3 करोड़ और 6 करोड़, यानी काफ़ी हायर सम इंश्योर्ड ऑप्शंस तक ये पॉलिसी आपको अवेलेबल है। इसके बाद दोस्तों जो पॉलिसी में हॉस्पिटल रूम रेंट की एलिजिबिलिटी है उस पर कोई भी कैपिंग नहीं है, यानी आप हॉस्पिटल में कोई भी रूम आप ऑप्ट कर सकते हैं अपनी चॉइस का, और आईसीयू में भी कोई लिमिट नहीं है। हालांकि दोस्तों यदि आप इसमें सिंगल प्राइवेट एसी रूम का एक ऑप्शनल कवर है, यदि आप उसको चूज़ करते हैं तो आपकी जो लिमिट है हॉस्पिटल रूम रेंट की वो सिंगल प्राइवेट एसी रूम ही रह जाएगी, लेकिन इसके ऑप्ट करने से आपको पॉलिसी प्रीमियम में कुछ डिस्काउंट मिलता है। दोस्तों ये पॉलिसी आपको लाइफ टाइम रिन्यूअल पर अवेलेबल है। पॉलिसी आपको एक साल, दो साल या तीन साल के पीरियड में आप ऑप्ट कर सकते हैं। पॉलिसी में आप प्रीमियम इंस्टॉलमेंट में भी पे कर सकते हैं। रोड एम्बुलेंस के लिए इसमें अप टू सम इंश्योर्ड तक कवरेज अवेलेबल है। एयर एम्बुलेंस का कवर भी अवेलेबल है, हालांकि ये ऑप्शनल कवर है, इसके लिए आपको एडिशनल प्रीमियम देना पड़ता है और इसमें अप टू फाइव लाख तक का कवरेज आपको मिलता है। और डे केयर प्रोसीजर्स में ये पॉलिसी आपको फाइव फोर्टी वन जो डे केयर प्रोसीजर्स हैं उनको ये कवर करती है। पॉलिसी में ऑर्गन डोनर एक्सपेंसेस भी कवर हैं, जहाँ पर इंश्योर्ड एक रेसिपिएंट होता है ऑर्गन के लिए, तो डोनर के एक्सपेंसेस और इंश्योर्ड के जो हॉस्पिटलाइजेशन के एक्सपेंसेस हैं वो इस पॉलिसी में कवर्ड होते हैं। आयुष का जो कवरेज है वो भी इसमें up to sum insured limit तक अवेलेबल है। एनुअल हेल्थ चेकअप भी आपको पॉलिसी में मिलता है, हालांकि ये एक ऑप्शनल कवर है, आप इसको ऑप्ट कर सकते हैं। डेली अलाउंस या हॉस्पिटल कैश भी इसमें एक ऑप्शनल कवर है, जिसमें आपको मैक्सिमम टेन थाउजेंड तक मिलता है इन मल्टीपल ऑफ वन थाउजेंड, और एक पॉलिसी पीरियड में आपको मैक्सिमम थर्टी डेज तक ये मिलता है। ये भी एक ऑप्शनल कवर है। इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में थर्टी डेज प्री हॉस्पिटलाइजेशन और sixty days post hospitalisation expenses का भी कवरेज अवेलेबल है। यानी किसी भी डिजीज़ के लिए जिसके लिए आप हॉस्पिटलाइज होते हैं, यदि उसमें आपका थर्टी डेज बिफोर हॉस्पिटलाइजेशन कोई एक्सपेंसेस होता है मेडिसिन से रिलेटेड, कंसल्टेशन से रिलेटेड या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड, तो वो एक्सपेंसेस आपको मिल जाते हैं थर्टी डेज बिफोर हॉस्पिटलाइजेशन और सिक्सटी डेज आफ्टर हॉस्पिटलाइजेशन। इसके अलावा दोस्तों जो पॉलिसी में automatic recharge of sum insured की फैसिलिटी अवेलेबल है। ये फैसिलिटी जैसे ही आपका सम इंश्योर्ड बोनस आपका एग्जॉस्ट हो जाता है तो ये एक्टिवेट होती है। हालांकि सेम इलनेस के लिए एक्टिवेट नहीं होती है ये फैसिलिटी। जैसे सेकंड आपका क्लेम आता है तो ये ट्रिगर हो जाता है यदि आपका ऑलरेडी सम इंश्योर्ड और बोनस एग्जॉस्ट हो चुका है तो। और ऑटोमेटिक रिचार्ज है ये अप टू सम इंश्योर्ड तक होता है और एक पॉलिसी में ये एक बार ही होता है। हालांकि आप इसको किसी भी क्लेम के लिए अवेल कर सकते हैं। इस पॉलिसी में एक ऑप्शनल कवर भी अवेलेबल है जहां पर आप ऑटोमेटिक रिचार्ज की जो फैसिलिटी है वो आप एक पॉलिसी ईयर में अनलिमिटेड टाइम्स यूज़ कर सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में मॉडर्न या एडवांस ट्रीटमेंट मेथड या टेक्नोलॉजी भी कवर है। ये जो ट्वेल्व मॉडर्न ट्रीटमेंट मेथड्स हैं ये पॉलिसी में मैंशनड हैं और ये कवर्ड हैं। हालांकि ये किस लिमिट पे कवर हैं, इनके ऊपर कोई कैपिंग है या नहीं है, वो इसमें मेंशन नहीं है। तो आप पॉलिसी लेते हुए ये इंश्योरेंस कंपनी से पूछ सकते हैं कि इन पे कोई लिमिट है या नहीं है। इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी पे बेरियाट्रिक सर्जरी का कवर अवेलेबल है, ये आपको एक्सक्लूजन्स में मिलेगा यदि आप पॉलिसी डॉक्यूमेंट को पढ़ेंगे तो। इसमें कुछ कंडीशंस होती हैं कि 18 ईयर या उससे ओल्डर के लिए अवेलेबल है। यदि आपका बॉडी मास इंडेक्स 40 से ऊपर है तो ये मोर्बिड ओबेसिटी में काउंट होती है, फिर ये आपका इंडिपेंडेंटली कवर रहता है। लेकिन यदि आपका बी एम आई 35 या 40 के बीच में है तो ये कवरेज तभी मिलता है जब कोई एडिशनल कोमोर्बिड कंडीशन हो, जैसे कि ओबेसिटी रिलेटेड कार्डियोमायोपैथी या coronary heart disease, sleep apnoea severe type का, या फिर अनकंट्रोल्ड टाइप टू डायबिटीज़। तो उस केस में ही ये फिर कवरेज मिलता है यदि बी एम आई 35 या 40 के बीच की रेंज का हो तो। इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में नो क्लेम बोनस की फैसिलिटी अवेलेबल है। यदि आपका क्लेम फ्री ईयर रहता है तो आपका सम इंश्योर्ड टेन परसेंट से एनहांस हो जाता है और जो मैक्सिमम एनहांसमेंट है ये आपका fifty percent of sum insured तक ही रहेगा। इसके अलावा पॉलिसी में एक ऑप्शनल कवर है नो क्लेम बोनस सुपर, उसमें आपका जो सम इंश्योर्ड है यदि क्लेम फ्री ईयर रहता है तो नेक्स्ट ईयर वो फिफ्टी परसेंट से एनहांस होता है और ये maximum up to hundred percent of sum insured तक रहता है। इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में को पेमेंट भी है, मैंडेटरी को पेमेंट है यदि एंट्री एज 61 या उससे अबव है, यानी आप पॉलिसी 61 ईयर की एज या उसके बाद यदि आप परचेज करते हैं तो हर क्लेम पर आपको 20% खुद से बियर करना पड़ेगा। इस को पेमेंट आप इसको वेव कर सकते हैं एडिशनल प्रीमियम देने के बाद, ये ऑप्शनल कवर में अवेलेबल है। हालांकि दोस्तों यदि आप वॉलेंटरीली चूज़ करते हैं कोई को पेमेंट, जैसे पाँच परसेंट, दस, पंद्रह या बीस परसेंट आप वॉलेंटरीली चूज़ करते हैं कि मैं इतने क्लेम का पे करूंगा, तो फिर आपको उसी प्रोपोर्शन में प्रीमियम में डिस्काउंट भी मिलता है। तो आप ये ऑप्शनल कवर है ये और आप इसको भी ऑप्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में प्री पॉलिसी चेकअप भी करवाना पड़ता है कुछ केसेस में। 51 से लेकर 60 ईयर्स में यदि आप 50 लाख से अबोव का सम इंश्योर्ड ऑप्ट करते हैं तो आपको कुछ मेडिकल टेस्ट करवाने पड़ते हैं। 61 या उससे अबोव की एज में यदि आप एंटर करते हैं तो जो मेडिकल टेस्ट है वो काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव है। इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में एडिशनल सम इंश्योर्ड मिलता है एक्सीडेंटल हॉस्पिटलाइजेशन केस में। हालांकि ऑप्शनल कवर है, यदि आप ऑप्ट करते हैं तभी आपको मिलेगा। इसमें जो आपकी पॉलिसी का बेस सम इंश्योर्ड है उसका डबल अमाउंट आपको ओवरऑल कवर मिल जाता है यदि आप एक्सीडेंट की वजह से हॉस्पिटलाइज होते हैं तो। अब आते हैं पॉलिसी में क्या क्या वेटिंग पीरियड्स हैं। पॉलिसी में प्री एग्जिस्टिंग डिजीज के लिए 48 मंथ का वेटिंग पीरियड है। हालांकि आप इस वेटिंग पीरियड को 24 मंथ पर भी लेके आ सकते हैं, उसको रिड्यूस कर सकते हैं बाई पेइंग एडिशनल प्रीमियम। ये एक ऑप्शनल कवर है जिसमें आपको एडिशनल प्रीमियम पे करना पड़ेगा और आपका जो प्री एग्जिस्टिंग डिजीज का वेटिंग पीरियड है वो 24 मंथ ही रह जाएगा। इसके अलावा स्पेसिफिक डिजीज़ कुछ मेंशन होते हैं पॉलिसी में, उनके लिए जो आपका वेटिंग पीरियड है वो 24 मंथ रहेगा। आप पॉलिसी डॉक्यूमेंट को चेक कर सकते हैं, एक लिस्ट होती है E N T disease, fissure, fistula, cataract वगैरह। इसके अलावा फर्स्ट पॉलिसी में 30 डेज़ के लिए आपको इलनेस रिलेटेड कवर नहीं मिलता है from the date of inception. हालांकि यदि एक्सीडेंट की वजह से हॉस्पिटलाइजेशन होता है तो उसका कवरेज मिलता है।
इसके अलावा दोस्तों पॉलिसी में एक ऑप्शनल कवर है जो कि है डिडक्टिबल ऑप्शन। डिडक्टिबल का मतलब है कि वो अमाउंट जो आपने चूज़ किया है कि उतना तक आप क्लेम नहीं करेंगे। यानी मान लीजिए आपने डिडक्टिबल चूज़ किया है तीन लाख, पाँच लाख या दस लाख, तो इतने तक का क्लेम आप खुद बियर करेंगे और इससे ऊपर के जितने भी क्लेम आएंगे, एग्रीगेट जितना भी क्लेम आएगा एक पॉलिसी ईयर में, वो फिर ये इंश्योरेंस कंपनी पे करेगी। तो इसके बदले में आपको डिस्काउंट मिलता है, अच्छा खासा डिस्काउंट मिलता है यदि आप डिडक्टिबल चूज़ करते हैं तो। ये टेबल मैंने दिखाई हुई है कि आपको किस बेसिस पे क्लेम सेटल होता है और ये एग्रीगेट जो क्लेम अमाउंट है पूरे पॉलिसी ईयर का, उसके बेस पर डिडक्टिबल लगता है और रेस्ट ऑफ द जो अमाउंट है after deducting the deductible amount, उसके लिए फिर आपको इंश्योरेंस कंपनी क्लेम पे करती है। हालांकि मैं इसको एक अच्छा ऑप्शन नहीं मानता क्योंकि डिडक्टिबल तीन लाख आप ऑप्ट करते हैं तो बहुत सारे क्लेम्स ऐसे होते हैं जो तीन लाख की लिमिट में ही रह जाते हैं आपकी पॉलिसी में, तो फिर इंश्योरेंस का कुछ फ़ायदा नहीं होता, सारे के सारे क्लेम तो आप खुद ही बियर कर रहे हैं। तो इसके बाद हम नेक्स्ट ऑप्शंस पर आते हैं, स्मार्ट सेलेक्ट। ये भी एक ऑप्शनल कवर है इस पॉलिसी में। इसमें भी आपको एक एडिशनल डिस्काउंट मिलता है यदि आप इसको ऑप्ट करते हैं तो। इस ऑप्शनल कवर को ऑप्ट करते हैं तो आपके कुछ पर्टिकुलर नेटवर्क में आपको हंड्रेड परसेंट क्लेम पेमेंट मिलेगा और यदि स्मार्ट नेटवर्क से अलग कोई आपका हॉस्पिटल है तो उसमें फिर आपके हर क्लेम पर ट्वेंटी परसेंट को पेमेंट लगेगा। इसके अलावा दोस्तों आईआरडीए ने रिन्यूअल के ऊपर कुछ गाइडलाइंस दी हुई हैं। हालांकि पॉलिसी इन गाइडलाइंस को फॉलो करती है, लेकिन मैंने इसको इसलिए इंक्लूड किया है कि मैं आपको बताऊंगा कि इसमें कैसे एक एम्बिग्यूइटी है। जो मेन पॉइंट है वो ये है कि इंश्योरेंस कंपनी रिन्यूअल के टाइम पर आपको क्लेम एक्सपीरियंस के बेसिस पर रिन्यूअल डिनाई नहीं कर सकती और क्लेम एक्सपीरियंस के बेसिस पर आपकी प्रीमियम पर लोडिंग नहीं लगा सकती। तो ये आईआरडीए द्वारा दी गई गाइडलाइंस हैं। अब इन्हीं गाइडलाइंस के बाद एक अंडरराइटर लोडिंग, इस टर्म के अंडर इंश्योरेंस कंपनी ने बताया है यदि उनको लगता है कि आप एक एक्स्ट्रा रिस्क पोज करते हैं इंश्योरेंस कंपनी के लिए ड्यू टू एनी मेडिकल और अदर कंडीशंस, तो at the time of issuance of policy वो आपका प्रीमियम बढ़ा सकते हैं, लेकिन वो सब्सिक्वेंट रिन्यूअल पर भी आपका प्रीमियम को लोड कर सकते हैं, यानी आपके प्रीमियम पर वो लोडिंग अप्लाई कर सकते हैं। ये कह रहे हैं कि उस लोडिंग को जो ये अप्लाई करेंगे, ये जो इंश्योर्ड पर्सन है उसको कम्युनिकेट करेंगे और जो भी ये क्राइटेरिया है इस लोडिंग का वो ऑब्जेक्टिवली मेंशन किया हुआ है इन्होंने अंडरराइटिंग मैनुअल में। तो यहाँ पर दो चीज़ें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। एक तो ये है कि जो रिन्यूअल के टाइम पर जो टर्म जो आईआरडीए ने दी हुई है, उन टर्म का एक कॉन्ट्रेरी टर्म है ये अंडरराइटर लोडिंग। रिन्यूअल में आपने लिखा हुआ है कि आप लोडिंग नहीं लगाएंगे at the time of renewal due to claim experience. यहाँ पर आपने लिखा हुआ है कि हम रिस्क को असेस करेंगे, यदि हमें लगता है कि एक्स्ट्रा रिस्क है तो हम प्रीमियम में लोडिंग लगा सकते हैं। और फिर लोडिंग का बेसिस क्या होगा, ये कह रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव बेसिस है जो कि अंडरराइटिंग मैनुअल में है। तो मुझे केयर की वेबसाइट पर कोई अंडरराइटर मैनुअल मुझे नज़र नहीं आई। तो यदि आप पॉलिसी परचेज कर रहे हैं, जो अंडरराइटिंग मैनुअल है उस मैनुअल को डाउनलोड करें, चेक करें कि किस बेसिस पर ये लोडिंग लगाते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्यों है, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मान लीजिए आपने एक करोड़ की पॉलिसी ली, आप पच्चीस हज़ार रुपये प्रीमियम आप पर ईयर भर रहे हैं, लेकिन किसी ईयर में आपका जो क्लेम है वो पचास लाख का क्लेम आ गया या बीस लाख का क्लेम आ गया। इंश्योरेंस कंपनी को लगा कि आपका जो ये डिजीज़ है ये काफ़ी क्रोनिक डिजीज़ है और आप सब्सिक्वेंट ईयर्स में भी आप हॉस्पिटलाइज होंगे, तो फिर इंश्योरेंस कंपनी क्या करेगी कि नेक्स्ट रिन्यूअल पर आपको ही लोडिंग लगा देगी क्योंकि यहाँ पर मैं एक्सेस नहीं कर पा रहा हूँ कि कितनी लोडिंग लगेगी, तो मान के चल रहा हूँ कि मैं हंड्रेड परसेंट या टू हंड्रेड परसेंट तक लोडिंग ये लगा देते हैं, तो फिर आपका जो प्रीमियम है एकदम से डबल हो जाएगा। अब उसके सब्सिक्वेंट रिन्यूअल पर नेक्स्ट ईयर भी फिर दोबारा से वो लोडिंग लगा सकते हैं, मीन्स आपके लिए वो पॉलिसी अनसस्टेनेबल हो जाएगी इन टर्म्स ऑफ प्रीमियम। तो जब आप पॉलिसी परचेज करें तो इनसे रिटर्न में लें कितने परसेंट ये लोडिंग लगाएंगे और क्या क्राइटेरिया लोडिंग का, और वो जो अंडरराइटर मैनुअल ये कह रहे हैं वो मैनुअल भी इनसे लें, तब आप चेक करें, उसके बेस पर ही अपना डिसीजन लें। तो दोस्तों ये था care health insurance की Care Advantage पॉलिसी के बारे में। यदि आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो आप कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिएगा, मैं इनका रिप्लाई देने का ट्राई करूँगा। Thanks for watching this video.